नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्र के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा आराधना की जाती है। हम आपको एक दिन पहले मां चंद्रघंटा की विशेष स्वरूप, रूप, पूजा विधि तथा मां चंद्रघंटा के पूजा से क्या लाभ होते हैं इसके बारे में आपको बता देते हैं, ताकि आपसे कोई भूल या गलती ना हो। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि मां चंद्रघंटा की पूजा करने से कैसे आप मंगल दोष का निवारण कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको पाचन तंत्र की कोई समस्या है तो इसका भी निवारण आप माँ चंद्रघंटा की पूजा करके कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि माँ चंद्रघंटा का क्या है महा उपाय। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि माँ चंद्रघंटा का क्या स्वरूप और रूप है, इसका क्या खास बात है। देखिए, माँ माता के माथे पर घंटे आकार का अर्धचंद्र है, जिस कारण इन्हें चंद्रघंटा कहा जाता है। माता का शरीर स्वर्ण के समान उज्जवल है। इनका वाहन सिंह है और इनके दस हाथ है, जो कि विभिन्न प्रकार के अस्त्र शस्त्र से सुशोभित रहते हैं। सिंह पर सवार मां चंद्रघंटा का रूप युद्ध के मुद्रा में दिखाई देता है और इनके घंटे की प्रचंड ध्वनि से असुर और राक्षस भयभीत होकर भाग जाते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि नवरात्र के तीसरे दिन क्या है खास महा उपाय। देखिए, अगर आपका पाचन तंत्र तंत्र ठीक नहीं रहता है तो इसके लिए आप क्या खास उपाय कर सकते हैं। सबसे पहले आपको देवी चंद्रघंटा का एक खास मंत्र है, इसका कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं चंद्रघंटा दुर्गाय नमः। इस मंत्र का एक सौ आठ बार आप जप कर ले। इसके बाद मणिपुर चक्र के बीज मंत्र रम रम, इसका कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है और जप करते समय आप अपने नाभि के आसपास ध्यान केंद्रित करें। इससे निश्चित रूप से आपकी जो पाचन तंत्र की समस्या है उसका समाधान हो जाएगा। अब हम चर्चा करते हैं माँ चंद्रघंटा का क्या है खास बीज मंत्र। देखिए, पूजा की शुरुआत चंद्रघंटा देवी की स्तुति से की जाती है। स्तुति है या देवी सर्वभूतेषु माँ चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्ये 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 नमो नमः। इनके बाद इनका बीज मंत्र है एंग श्रीं शक्तिये नमः, एंग श्रीं शक्तिये नमः। इनका दूसरा बीज मंत्र भी है ओम देवी चंद्रघंटाय नमः। माँ चंद्रघंटा का जो महामंत्र है वो मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं चंद्रघंटा दुर्गाय नमः। या इसका दूसरा महामंत्र भी है ओम चंग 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 चंद्रघंटाय ह्रीम नमः। तो आप सबसे पहले माँ चंद्रघंटा की जो स्तुति है इससे पूजा की शुरुआत करें और इसके बाद बीज मंत्र का कम से कम एक से आठ बार जप करना है। इसके बाद इनका जो महामंत्र है, इन दो मंत्रों में से कोई एक मंत्र का कम से कम आप एक से आठ बार जप करें, तब जाकर आपकी पूजा संपूर्ण होगी। अब हम आपको बताते हैं कि माँ चंद्रघंटा की क्या है पूजा विधि। देखिए, माँ चंद्रघंटा की पूजा विधि में सबसे पहले कलश और उसमें उपस्थित देवी देवता, तीर्थों, योगिनियों, नवग्रहों, दस दिक्पालों, ग्राम एवं नगर देवता की पूजा आराधना करें। फिर माता के परिवार के देवता जैसे गणेश, लक्ष्मी, बीजिया, कार्तिकेय, देवी सरस्वती एवं जया नामक योगिनी की भी पूजा करें। फिर देवी चंद्रघंटा की पूजा अर्चना करें। पूजा के दौरान साधक को दिव्य सुगंधित का अनुभव होता है और कई तरह की ध्वनियां भी सुनाई देने लगती हैं। अगर आपका पूजा में मन लगता है तो आपको एक अलौकिक सुगंध का अनुभव होता है और कई तरह की ध्वनियां भी सुनाई देने लगती है। इस क्षण साधक को परेशान या डरना नहीं चाहिए और इस पर ध्यान न देते हुए अपने पूजा को जारी रखें। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, वैदिक एवं सप्तशती मंत्रों द्वारा माँ चंद्रघंटा की पूजा करें। इसमें आवाहन, आसन, पाद, आसमन, स्नान, वस्त्र, सौभाग्य सूत्र, चंदन, रौली, हल्दी, सिंदूर, आभूषण, पुष्पहार, सुगंधित द्रव्य, धूप, दीप, नैवेद्य, फल, पान, दक्षिणा, आरती, प्रदक्षिणा, मंत्र पुष्पांजलि आदि से इनका पूजा किया जाता है। इनके बाद प्रसाद में शहद और मेवे की मिठाई, दूध, खीर और दूध से बनी मिठाइयों का वितरण कर पूजा संपन्न की जाती है। अब हम आपको बताते हैं कि माँ चंद्रघंटा के इस दिन आप दूसरा क्या खास उपाय कर सकते हैं। देखिए, अगर आपकी ज़िंदगी में या आपके जीवन में बाधा दूर करना चाहते हैं, आपके ज़िंदगी में बहुत सारे बाधे आते रहते हैं, बहुत सारे ट्रबल्स हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है? इसके लिए हर दिन कपूर और लौंग जलाकर माँ की आरती करें। इसके साथ साथ रोज शहद और इत्र अर्पित करें, इससे आपका स्वास्थ्य और बाधाएं दोनों दूर हो जाएगी। नौ दिनों तक सवेरे राम रक्षा स्तोत्र का भी आपको पाठ करना चाहिए। अब हम आपको बताते हैं कि देवी चंद्रघंटा की पूजा से क्या मिलता है आपको लाभ। देखिए, देवी चंद्रघंटा की पूजा करने से आपको साधक के समस्त पाप और बाधाएं विनष्ट हो जाती है।
इनका उपासक सिंह की तरह पराक्रमी और निर्भय हो जाता है, भय से मुक्ति मिलता है और अपार साहस की प्राप्ति होती है। साधक को तेज और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। इनके घंटे की ध्वनि सदा अपने भक्तों को प्रेत बाधा से भी रक्षा करती है। अगर आपको प्रेत बाधा से संबंधित कोई समस्या है तो आप माँ चंद्रघंटा की पूजा करें, इससे आपकी जो प्रेत बाधा की समस्या है वो समस्याएं निश्चित रूप से दूर हो जाएगी। इसके साथ साथ भगवती चंद्रघंटा की उपासना करने से भक्त आध्यात्मिक और आत्मिक शक्ति प्राप्त करता है। देवी की आराधना से साधक का मणिपुर चक्र जागृत हो जाता है। पूर्ण विधि से मां की उपासना करने वाले भक्त को संसार में यश, कीर्ति एवं सम्मान प्राप्त होता है और ज्योतिष में इनका संबंध मंगल ग्रह से होता है। मंगल दोष का निवारण हो जाता है। मंगल से संबंधित जितनी समस्याएं आपके जीवन में हैं, माँ चंद्रघंटा की पूजा करने से सारी की सारी समस्या आपके खत्म हो जाते हैं। अब हम आपको बताते हैं Navratri के तीसरे दिन आपको कौन से उपाय करने से आपका मंगल ग्रह मजबूत हो जाता है। अगर आपको मंगल से संबंधित कोई समस्याएं हैं तो मंगल से संबंधित सारी समस्याएं आप माँ चंद्रघंटा की पूजा से कर सकते हैं। तो देवी चंद्रघंटा की उपासना से मंगल ग्रह शांत होता है तथा मंगल दोष का निवारण भी हो जाता है। रक्त दुर्घटना की समस्याएं भी आपको दूर हो जाती है। तो इसकी विधि क्या है? देखिए, मंगल ग्रह को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, मजबूत करने के लिए देवी को मेवा और हलवे का भोग लगाएं। लाल फूल, लाल धागा और कॉपर का क्वाइन सिक्का अर्पित करें। सबसे पहले नवार मंत्र ओम एंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, इसका एक सौ आठ बार आपको जप करना है। इसके बाद मंगल का जो खास मंत्र है ओम अंग अंगारकाय नमः, ओम अंग अंगारकाय नमः, इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। जप करने के बाद सिक्के को अपने पास रख लें और लाल धागा को अपने कलाई में बांध लें। अगर आप स्त्री है तो आपको बाएं हाथ में बांधनी है, अगर आप पुरुष हैं तो आपको दाएं हाथ में बांधनी है। अगर सिक्के छेद वाली है तो लाल धागा को सिक्के में लगा करके अपने गले में भी पहन सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मैंने आपको बताया कि माँ चंद्रघंटा की पूजा करके कैसे मंगल दोष का निवारण कर सकते हैं, कैसे आप अपने पाचन तंत्र को भी सही कर सकते हैं तथा किस तरह से आप अपने जीवन की जो बाधा है उसका भी समाप्ति कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया कि माँ चंद्रघंटा की पूजा करने से क्या आपको लाभ मिलता है, क्या आपको फल मिलता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन चीज़ों का फ़ायदा उठा करके अपने ज़िंदगी में जो समस्याएं हैं उनका खात्मा कर सके। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।